आपके दवा दारू का इंतिजान कर दिया, आपकी दारू का नहीं दवा का, वो एक आदमी खुश हो गया बड़ा। काई लोग सरकार में बैठे हैं, इनको जरासी दया नहीं आती, इतने गरीब लोगें, बड़ी मुश्किल से एक आदमी या तो अपनी जुगी बनाता है, या किराये पे जुगी लेता है, और ये बुल्डोजर चला के सब का समान तोड़ देते हैं, सब के जुगियां आके देंगे जुगिवालों को, हमें क्या पता था, आज से दस साल पहले, आज से दस साल पहले कोई जानता भी नहीं था केचरी वाल कौन है, छोटा सा आदमी हूं, जुगी बस्तियों में काम किया करता था, ये तो पता नहीं कैसे उपर वाले की कृपा हुई, आप लोगों की किरपा हुई और एकदम से इतनी बड़ी कुर्सी पे बिठा दिया इतनी बड़ी जिम्मेदारी दे दिया आप लोगों ने मेरे को जब से इस कुर्सी पे बैठा हूँ दोस्तों मेरी हमेशा कोशिश रही है कि किस तरह से गरीबों के लिए सबसे ज़्यादा काम करें सरकार आज हमारी सरकार ने मैं पूछना चाहता हूँ सतर साल में कोई एक ऐसी सरकार आई हो पूरे देश में कोई सरकार आई हो जिसने जुग्ई वालों के लिए काम करा हो जितनी सरकारें आई चाहे वो इस party की हो चाहे वो उस party की हो वोट लेने जुग्जी वालों के पास आते हैं और जीतने के बाद बुल्डोजर भेजते हैं जुग्जियां तोडने के लिए पहली बार एक सरकार आईए पिछले पांस साल के अंदर जहां ये जुग्गी तोड़ने दिली सरकार की तो कोई जुग्गी नी तोड़ने दी केंद्र सरकार वाले भी जहां जुग्गी तोड़ने पहुँचे मैं मुख्य मंत्री होते वे भी बुल्डोजर के सामने खड़ा हो गया मैंने का मजाल जो तुम दुगी तोड़ोगे पहली बार एक सरकार आई है जिसने गरीबों के बच्चों को अच्छी शिक्षा देने का काम करा है आज तक कोई सरकार आई थी जिसने सरकारी स्कूल ठीक करे पहली बार एक सरकार आई है जो गरीबों के बच्चों को अच्छी शिक्षा दे रही है पहली बार एक सरकार आई है जो आपके परिवार का अच्छा इलाज कराने की कोशिश कर रही है आपके लिए महला क्लिनिक बना रहे हैं पूरी दिल्ली के अंदर अस्पटाल बना रहे हैं अस्पटालों में सारा इलाज मुफ्त कर दिया पहली बार सरकार आई है जो जुग्यों के अंदर सडक और गलिया बना रही है पहली बार सरकार आई है जो जुग्य वालों को पानी पिला रही है पहली बार ज़रकार आई है जो जुग्ये वालों को फ्री में भिजली दे रही है और अब दोस्तों आपकी एक खौैश बची थी मेरे को पता है जुग्यों के अंदर एक आदमी रहता है तो मजबूरी में रहता है पैसे नहीं है बिचारे के बास पैसे होते हैं तो greater class में बंगला ले लेता है एक आदमी जुगी में रहते हैं मजबूरी में ही रहते हैं गरीबी में रहते हैं हर आदमी की इच्छा होती है मेरा भी एक सुन्दर सा घर हो बाहर जाते हो रिष्टेदार आते हैं बताने में शरम आती है कि जुग्गी में रहते हैं आपके बच्चे बड़े हो जाते हैं कॉलिज जाते हैं पढ़ने कॉलिज में अपने दोस्तों को बताने में शरम आती है जुग्गी में रहते हैं अब दोस्तों आपका ये छोटा भाई मेरे को आप अपने परिवार का हिस को पक्के मकान बनवा के दूँगा इज्जत की जिन्दगी दूँगा ऐसी जिन्दगी दूँगा आपको फकर होगा कि अब हम अच्छे घर में रह रहे हैं हम लोगों ने पांच हजार पांच हजार लोगों को शिफ्ट कर दिया पटपडगंज में जुगियां थी और भी कई लाकों में जुगियां थी उन लोगों को पक्के मकान दे दिये बाई साब आपको देखना था जब उनकी चाबियां हमने उनके आथ में दी जैसे आज मैंने सर्टिफिकेट दी हैं ना ऐसे ही प्रोग्राम करके हमने उनके फ्लैट की चाबियां उनके आथ में दी थी बाई साब उनकी आखों में आसू थे खुशी के आसू थे उनकी आखों में उन्होंने का जी इतनी इज़त आज तक कभी किसी ने दी दी हमको